Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे climate change यानी जलवायु परिवर्तन और ओजोन रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को यहाँ पर देखेंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला इसमें जलवायु परिवर्तन के प्रमुख कारण क्या हैं, यानी climate change के जो प्रमुख कारण हैं वो कौन से हैं। तो इसमें है ग्रीन हाउस गैसेज, ओजोन परत का क्षरण तथा प्रदूषण। ये तीन जो है प्रमुख कारण हैं हमारे climate change के। नेक्स्ट इसमें ग्रीन हाउस गैसेस की संकल्पना किसने प्रस्तुत करी थी? तो ग्रीन हाउस गैसेस हैं, इसकी संकल्पना प्रस्तुत करी थी जोसेफ फोरियार ने। इन्होंने बताया था ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में। दोस्तों, ग्रीन हाउस गैसेस ऐसे गैसेस होते हैं जो कि हमारे एटमॉस्फेयर को या environment को क्या करते हैं, हीटअप करते हैं, यानी हमारी पृथ्वी को गर्म रखती हैं, जिसकी वजह से हमारा जो अर्थ है उसका टेम्परेचर राइज होता है, यानी बढ़ता है। तो बहुत सारी ऐसी गैसेस हैं जो कि ग्रीन हाउस इफेक्ट हमारे environment में या कह सकते हैं कि एटमॉस्फेयर पर डालते हैं, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, मीथेन हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया या ओजोन हो गया। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल है वो है जलवाष्प का, यानी कि जो वाटर वेपर है उनका सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सी ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट करती है, तो वो करती है वाटर वेपर यानी जलवाष्प। ठीक है, तो ये प्रश्न भी आपसे पूछा जाता है, इनमें से कौन सी गैस सर्वाधिक प्रभाव डालती है ग्रीन हाउस गैसेस के रूप में, तो वो होती है दोस्तों जलवाष्प। इसकी वजह से क्या होता है, हमारा अर्थ का टेम्परेचर भी इंक्रीज होता है। नेक्स्ट इसमें किसी गैस का वैश्विक तापन विभव यानी ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल किन बातों पर निर्भर करता है? तो किसी गैस का जो वैश्विक तापन विभव है यानी कि जो ग्लोबल वार्मिंग उसका जो पोटेंशियल है, कितनी वो पोटेंशियल उसके अंदर है जो ग्लोब को हीट करने की, तो वो डिपेंड करता है उसके अणु की दक्षता पर और उसके गैस के वायुमंडलीय जीवन काल पर, यानी कि उसकी जो दक्षता यानी उसकी जो एनर्जी होती है उसकी जो एटम्स की, उस पर डिपेंड करता है कि कोई गैस कितनी ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग क्रिएट कर सकती है। नेक्स्ट है, प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली वह ग्रीन हाउस गैस कौन सी है जो सर्वाधिक ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है? तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, जल वाष्प यानी जो वाटर वेपर है वो सर्वाधिक प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली गैस है जो कि ग्रीन हाउस प्रभाव को उत्पन्न करती है। नेक्स्ट है, वर्ष 2015 के पेरिस समझौते में ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को सीमित करने का लक्ष्य रखा गया था। इसके अंतर्गत यह लक्ष्य है कि 21वीं शताब्दी के अंत तक औसत वैश्विक तापमान में वृद्धि उद्योगों पूर्व स्तर से 2 डिग्री सेल्सियस या यदि संभव हो तो 1.5 डिग्री सेल्सियस से अधिक ना हो पाए। ठीक है, तो पेरिस समझौता कब हुआ था? 2015 में हुआ था। इसके तहत जो है ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने का लक्ष्य रखा गया था। सभी देशों ने मिलकर एक समझौता किया था जिसके अंतर्गत 2015 में ये समझौता हुआ था। ये कहा गया कि जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं इसका जो हमारे जो उत्सर्जन है उनको हम कम करना पड़ेगा, और कितना कम करना पड़ेगा, इतना कम कि जिससे हमारे टेम्परेचर में 2 डिग्री से और या हो सके तो 1.5 डिग्री से अधिक का अंतर ना आए हर साल। ठीक है, तो ये भी इसमें ये कहा गया है, ये बात कही गई है पेरिस समझौते में जो कि 2015 में हुआ था। नेक्स्ट इसमें क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष से प्रभावी हुआ? तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है 2005 से प्रभावी हुआ और ये भी इसी जलवायु परिवर्तन से संबंधित ही है। ठीक है, तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है ये किस वर्ष प्रभावी हुआ था, एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है, तो वर्ष 2005 में ये प्रभावी हुआ था।
नेक्स्ट है, वह सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है जो वैश्विक तापन द्वारा सबसे पहले प्रभावित होगा? यानी कि सिंपली आपसे पूछ रहा है वह पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा ऐसा है जो तापन से यानी हीट की वजह से, जो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से कह सकते हैं हम, सबसे पहले प्रभावित होगा, तो वो होंगे दोस्तों आर्कटिक और ग्रीनलैंड की जो आइस की लेयर यानी हिम चादर है वो सबसे पहले इससे प्रभावित होगी। नेक्स्ट है, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से वायुमंडल का तापमान क्यों बढ़ता है? क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है दोस्तों, ये जो, जो सौर मंडल से जो सौर विकिरण आता है, यानी जो सोलर रेडिएशन आता है, उसको क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है, जिसके कारण क्या हो जाती है, ये गैस हीट हो जाती है, यानी हीटअप हो जाती है और गर्म हो जाती है गैस, और यही कारण बनता है फिर ग्लोबल वार्मिंग का। नेक्स्ट है, मीथेन गैस के उत्सर्जन के प्रमुख प्राकृतिक स्रोत कौन से हैं? तो मीथेन गैस कहाँ कहाँ से जो है प्राकृतिक नेचुरली जो है रिलीज होती रहती है, तो इसके जो प्रमुख कारण हैं वो है इसमें आर्द्र भूमि, समुद्र और हाइड्रेट्स, ठीक है। तो ये तीन प्रमुख कारण हैं जहाँ से हमें जो है मीथेन गैस का उत्सर्जन लगातार होते रहता है। तो इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, मीथेन गैस का उत्सर्जन कहाँ से होता है? तो आर्द्र भूमि यानी जो वेटलैंड्स है वेरियस, वहाँ से मीथेन गैस का रिलीज़ होती है, समुद्र से होती है, और जो हाइड्रेट्स होते हैं ये भी मीथेन गैस को रिलीज़ करते हैं। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो पहला जो विश्व जलवायु सम्मेलन है ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित किया गया था 1979 में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्टली ये प्रश्न पूछा जाता है, प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में ये आयोजित किया गया था। कौन सी घटनाएँ वैश्विक तापन यानी ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव को दर्शाती है? ठीक है, तो इनमें से कौन सी घटनाएँ हैं जो ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव को दर्शाती है? तो वो आपको सिंपली पता होगा, जैसे हिमानी का पिघलना यानी जो ग्लेशियर होते हैं इनका पिघलना, सागरीय तल में उत्थान, मौसमी दशाओं में परिवर्तन और वैश्विक तापमान में वृद्धि आदि, ये सभी है। ठीक है, समुद्र के तल में उत्थान यानी कि इंक्रीजमेंट जो होता है, समुद्र जो है उसका क्षेत्र बढ़ने लगता है या मौसमी दिशाओं में परिवर्तन होता है, ये सभी घटनाएँ जो है ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट है, वैश्विक तापन के कारण अल्पाइन ग्लेशियर के पिघलने से किन दो देशों को अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा फिर से निर्धारित करनी पड़ेगी? ठीक है, यानी अगर वैश्विक तापमान में इंक्रीज होता है यानी टेम्परेचर राइज होता है, जिससे जो अल्पाइन ग्लेशियर होते हैं अगर वो पिघलते हैं, तो इनसे कौन से ऐसे दो देश हैं जिनको अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को फिर से निर्धारित करना पड़ेगा? तो इसमें है इटली और स्विट्जरलैंड। ठीक है, नेक्स्ट है, ऊर्जा की बचत कर पृथ्वी को सुरक्षित रखने के उद्देश्य से प्रत्येक वर्ष मार्च के अंतिम शनिवार को पृथ्वी काल यानी अर्थ आवर मनाया जाता है। इसका जो समय है वो साढ़े आठ से नौ बजे के लिए बत्तियां बुझा बुझा दी जाती है। वर्ष 2021 में 27 मार्च को पूरा विश्व में अर्थ आवर मनाया गया था। ठीक है, तो अर्थ आवर कब मनाया जाता है तो आपसे पूछा जा सकता है मार्च के अंतिम शनिवार में, और इसका उद्देश्य क्या है, जो ऊर्जा है यानी जो एनर्जी है उसकी बचत करने के लिए ये मनाया जाता है। ठीक है, तो आपसे पूछा जा सकता है अर्थ आवर कब मनाया जाता है, तो मार्च के अंतिम शनिवार को ये मनाया जाता है। नेक्स्ट है, ओजोन परत वायुमंडल के किस स्तर में होती है? तो ओजोन परत जो है वो वायुमंडल के अलग अलग जो लेयर हैं वो कौन से लेयर में पाई जाती है या कौन से स्तर पर पाई जाती है, तो वो पाई जाती है ozone layer समताप मंडल, जिसको हम कहते हैं स्ट्रेटोस्फेयर। ठीक है, तो स्ट्रेटोस्फेयर में या समताप मंडल में पाई जाती है ozone layer. ठीक है, नेक्स्ट है, ओजोन परत पृथ्वी से कितनी ऊंचाई पर स्थित है? तो इसका जो हाइट है वो कितनी है, तो बीस से पैंतीस किलोमीटर की हाइट पर ये स्थित है।
अगला इसमें वर्ष 2005 में तिब्बत पठार के ऊपर ओजोन आभा मंडल यानी ओजोन हेलो की खोज किसने करी थी? तो जी डब्ल्यू कैंट मूर ने इसकी खोज करी थी, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट है अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र की खोज किसने करी थी, ठीक है। यानी जो अंटार्कटिका है उसके ऊपर सबसे पहले जो ओजोन होल देखा गया था इसकी खोज करी थी ब्रायन गार्डिनर तथा जोनाथन सैंकलिन ने, ठीक है। नेक्स्ट है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किस पर्यावरण समस्या से संबंधित है? तो इंपॉर्टेंट है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ये कनाडा में स्थित है। तो यहाँ पर जो सम, जो पर्यावरण सम्मेलन हुआ था ये ओजोन परत के क्षय को रोकने से संबंधित है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? ओजोन परत के क्षय से को रोकने से संबंधित है। नेक्स्ट है ओजोन परत को किस इकाई में मापा जाता है? तो ओजोन की जो लेयर है इसको किस इकाई में मापा जाता है? तो डॉब्सन इकाई में इसको मापा जाता है। इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। उसके बाद अगला है ओजोन परत के क्षरण के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? C F C, halogen, nitrous oxide, trichloroethylene और हेलोन, ठीक है। ये सभी जो है गैस ओजोन के परत के क्षरण के लिए काफ़ी ज़्यादा ये जो उत्तरदायी हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ऐसे पदार्थ जो ओजोन की परत को कम से कम हानि पहुंचाते हैं ओजोन अनुकूल पदार्थ यानी ओजोन फ्रेंडली सब्सटेंस कहलाते हैं, ठीक है, ओ एफ सी। भारत के श्रीनगर में ओजोन परत की मोटाई सर्वाधिक एवं त्रिवेंद्रम में सबसे कम है, ठीक है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है भारत में सर्वाधिक ओजोन की मोटाई किस जगह पर देखने को मिलती है, तो वो है श्रीनगर में, और सबसे कम जो है वो त्रिवेंद्रम में देखने को मिलती है ओजोन परत की सबसे कम मोटाई, ठीक है। सितंबर से अक्टूबर माह के मध्य ओजोन परत की मोटाई में अधिक कमी आती है, तो सितंबर से अक्टूबर के बीच में जो ozone layer है इसकी जो थिकनेस है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है वायु में तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार कितना होता है? तो वायु में यानी जो एयर में जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं यानी जो छोटे कण होते हैं उनका साइज़ कितना होता है, तो 5 माइक्रोन से कम के ये साइज़ में होते हैं। अगला है मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण को क्या कहा जाता है? तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण होता है या यानी कि कह सकते हैं जो ह्यूमन की वजह से जो पर्यावरण जो पॉल्यूशन होता है उनको कहते हैं हम एंथ्रोपोजेनिक, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। एंथ्रोपोजेनिक कहते हैं जो मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषक होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है जैव निम्नीकरण रहित प्रदूषक पर्यावरण में किस प्रकार प्रवेश करते हैं? जैव निम्नीकरण रहित प्रदूषक जो है पर्यावरण में मानव जनित प्रदूषण के कारण प्रवेश करते हैं। अगला है वे वायु प्रदूषक जो प्रदूषक स्रोत से सीधे वायु में मिलते हैं क्या कहलाते हैं? तो ऐसे जो एयर पॉल्यूटेंट है जो डायरेक्टली वायु में यानी एयर से मिल जाते हैं उनको हम कहते हैं प्राइमरी पॉल्यूटेंट। नेक्स्ट है ऐसे वायु प्रदूषक जो प्राथमिक वायु प्रदूषकों तथा साधारण वातावरणीय पदार्थों की क्रिया के फलस्वरूप उत्पन्न होते हैं क्या कहलाते हैं? तो सेकेंडरी एयर पॉल्यूटेंट यानी द्वितीय वायु प्रदूषण इनको हम कहते हैं। ऐसे वायु प्रदूषण जो साधारण वातावरणिक पदार्थों की क्रिया के यानी कि रिएक्शन के बाद जो रिलीज होते हैं, जैसे कि हम कह सकते हैं जो पेट्रोल से जो बाद में जो हाइड्रोकार्बन्स रिलीज होते हैं जैसे लेड हो गया या अदर जो गैसेस रिलीज होती है वो आ जाता है हमारा सेकेंडरी पॉल्यूटेंट के अंतर्गत।
नेक्स्ट है पेरोक्सिटिल नाइट्रेट ओजोन तथा स्मोक किस प्रकार के प्रदूषक हैं? तो पैरासिटिल नाइट्रेट और ओजोन और स्मोक जो है ये सेकेंडरी पॉल्यूटेंट के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। जो पेन है यानी कि पेरोक्सिटिल नाइट्रेट, ओजोन तथा स्मोक ये किस प्रकार के पॉल्यूटेंट है? तो ये सेकेंडरी पॉल्यूटेंट हैं। नेक्स्ट है कौन से वायु प्रदूषक ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से रक्त में हीमोग्लोबिन में घुल जाता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये रक्त में शीघ्रता से कार्बन डाई मोनोऑक्साइड जो है ये हीमोग्लोबिन में घुल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है वायु में पेट्रोल के दहन के परिणाम स्वरूप से कौन सी धातु वायु को प्रदूषित करती है, ठीक है। तो पेट्रोल का जब दहन होता है यानी कंबशन ऑफ जो पेट्रोल होता है उसके बाद कौन सी ऐसी धातु है जो वायु में, वायु को प्रदूषित करती है? तो वो है लेड, ठीक है, सीसा। नेक्स्ट है अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? तो एसिड रेन के लिए दो गैस इंपॉर्टेंट है जो कि नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड है, ठीक है। तो नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड जो है एसिड रेन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि इसके कारण जो है एसिड रेन होती है। नेक्स्ट है अम्ल वर्षा से मृदा पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो अम्ल वर्षा यानी जो एसिड रेन है इससे मृदा का पीएच कम हो जाता है, ठीक है। यानी पीएच कम होगा तो पीएच मान कम होने से जो सॉइल है वो एसिडिक नेचर की हो जाती है। अगला है एस्बेस्टस फाइबर से युक्त वातावरण में अधिक समय तक रहने से कौन सा रोग हो जाता है? तो जो एस्बेस्टस फाइबर होता है इसकी वजह से अगर ये वातावरण में अधिक समय तक रहती है ये हमारे लंग्स के थ्रू हमारी बॉडी में एंटर कर जाते हैं, जिससे कि एस्बेस्टोसिस जो रोग है ये हो जाता है। नेक्स्ट है जैव उपचारण यानी बायो रेमिडेशन से तात्पर्य है। तो जीवों द्वारा पर्यावरण से विषाक्त पदार्थों का निष्कासन करना इसका तात्पर्य है। अब यहाँ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉल्यूटेंट है और उससे होने वाले जो दुष्प्रभाव है यानी जो हानिकारक इफेक्ट उससे होने वाले हैं उनको भी देख लेते हैं। जैसे है कार्बन मोनोऑक्साइड, इसकी वजह से हमको श्वास संबंधित रोग यानी कि जो रेस्पिरेशन रिलेटेड डिजीज इससे होती हैं। सेकंड है नाइट्रस ऑक्साइड, ये केंद्रिका तंत्रिका से संबंधित समस्या इससे उत्पन्न होती है, यानी जो सी एन एस है सेंट्रल नर्वस सिस्टम उससे रिलेटेड प्रॉब्लम इसकी वजह से होती है। अगला है इसमें धूल कण जो होते हैं इससे यकृत और वृक्क को क्षति यानी कि जो लीवर और किडनी होती है इसको हार्मफुल इफेक्ट इससे होते हैं धूल कण से, ठीक है। नेक्स्ट है जो सीसा, सीसे से हमको जो है कैंसर होने के चांसेस होते हैं। नेक्स्ट है भारत की कौन सी नदी अपने प्रदूषकों के कारण जैविक मरुस्थल कहलाती है? तो दामोदर नदी को अपने पॉल्यूशन की वजह से जैविक मरुस्थल कहते हैं। पेयजल में नाइट्रेट की मात्रा अधिक होने से बच्चों में कौन सा रोग हो जाता है? तो पेयजल में अगर नाइट्रेट की मात्रा अधिक हो जाती है तो इससे बच्चों में ब्लू बेबी सिंड्रोम अथवा मिथेनोग्लोबिनीमिया हो जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। नाइट्रेट की कमी से कौन सा रोग हो जाता है जल में? तो ब्लू बेबी सिंड्रोम अथवा मिथेलोग्लोबिनीमिया इसको कहा जाता है। सिगरेट के धुएं में कौन से प्रमुख प्रदूषक पाए जाते हैं? तो जो सिगरेट का धुआं होता है उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड व बेंजीन इसमें पाए जाते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है ग्रीन मफलर किस पर्यावरण समस्या से संबंधित है? तो जो ग्रीन मफलर है ये ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। ग्रीन मफलर का संबंध है ध्वनि प्रदूषण से।
नेक्स्ट है, अधूरे प्रज्वलन के कारण कार से कौन सी गैस निकलती है, यानी कि जो इनकम्प्लीट कंबशन होता है उसके कारण कौन सी गैस कार से या व्हीकल से निकलती है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है। इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, भोपाल गैस त्रासदी में यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में किस गैस का रिसाव हुआ था, ठीक है, तो जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी वहाँ पर कौन सी गैस का रिसाव हुआ था, तो मिथाइल आइसोसाइनेट का वहाँ पर रिसाव हुआ था, एम आई सी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था भोपाल गैस त्रासदी में। नेक्स्ट है, इंसिनरेटर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, ठीक है, तो इंसिनरेटर है जो, इसका प्रयोग किया जाता है कूड़े कचरे को जलाने के लिए, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, इंसिनरेटर्स का प्रयोग किस लिए किया जाता है, तो जो कूड़े कचरे होते हैं इसको जला जलाने के लिए, यानी हाई डिग्री टेम्परेचर पर इसको जलाया जाता है, तो इसी प्रोसेस को हम कहते हैं इंसिनरेशन, ठीक है। अगला है इसमें भारत में जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था, तो भारत में जो जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम है ये उन्नीस सौ चौहत्तर में लागू किया गया था। नेक्स्ट है, कौन सा ईंधन न्यूनतम वायु प्रदूषण करता है, तो हाइड्रोजन जो है ये सबसे कम वायु प्रदूषण करता है, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, सबसे कम वायु प्रदूषण कौन सा ईंधन करता है, तो हाइड्रोजन करता है। नेक्स्ट है, सुपरसोनिक जेट विमानों से निकलने वाली कौन सी गैस ओजोन परत को क्षति पहुंचाती है, तो सुपरसोनिक जेट विमानों से निकलने वाली कौन सी गैस है जो ओजोन परत को क्षति पहुंचाती है, वो है नाइट्रस ऑक्साइड। अगला इंपॉर्टेंट है, पार्थेनियम गाजर घास के परागकणों से कौन सा रोग होता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, पार्थेनियम जो कि जिसको हम गाजर घास कहते हैं, इसके जो पोलन ग्रेन्स हैं उससे कौन सा रोग होता है, तो चर्म रोग या दमा उससे हो जाता है, ठीक है, तो अस्थमा जिसको हम कहते हैं वो इससे होने के चांसेस रहते हैं। नेक्स्ट है, लाइकेन से किस प्रकार के प्रदूषण के सबसे अच्छे संकेतक होते हैं, ठीक है, जो लाइकेन्स है वो किस प्रकार के प्रदूषण के सबसे अच्छे संकेतक होते हैं, तो वायु प्रदूषण के ये अच्छे संकेतक होते हैं। इंपॉर्टेंट है, आपसे ये एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है, नाभिकीय ऊर्जा के उपयोग किससे किस प्रकार का प्रदूषण होता है, ठीक है, यानी जो न्यूक्लियर एनर्जी है इसके यूज़ करने से कौ, कौन सा प्रदूषण जो है पॉल्यूशन होता है, तो उसमें प्रदूषण यानी थर्मल पॉल्यूशन इसकी वजह से होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, इटाई इटाई रोग किस धातु के कारण होता है, तो जो इटाई इटाई रोग है ये कैडमियम के कारण होता है। नेक्स्ट है, सीसा रहित पेट्रोल में उचित ऑक्टेन वैल्यू प्राप्त करने के लिए क्या मिलाया जाता है, ठीक है, तो सीसा रहित पेट्रोल जो होता है उसमें अगर octane value high octane value चाहिए हमें तो उसमें क्या मिलाया जाता है, तो बेंजीन, टोलिन तथा जाइलिन उसमें मिलाया जाता है, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, बेंजीन के कारण कौन से रोग होने की संभावना होती है, तो बेंजीन से हमें रक्त कैंसर नहीं ब्लड कैंसर होने के चांसेस होते हैं। अगला है, सिलिकोसिस तथा एस्बेस्टोसिस नामक रोग किस प्रकार के धूल कणों से होते हैं, तो सिलिकोसिस जो है ये सिलिका से और एस्बेस्टोसिस जो है एस्बेस्टस युक्त धूल कणों से होते हैं। नेक्स्ट है, भूमिगत जल को प्रदूषित करने वाले प्रमुख प्रदूषक तत्व कौन से हैं, तो जो भूमिगत जो वाटर है हमारा उसको प्रदूषित करने वाले जो प्रमुख तत्व कौन से हैं, तो आर्सेनिक तथा फ्लोराइड। आर्सेनिक और फ्लोराइड जो है ये ग्राउंड वाटर को जो है हमारे प्रदूषित करते हैं। नेक्स्ट है, कोयला उद्योग में संलग्न व्यक्तियों को सामान्यतः कौन सा रोग हो जाता है, तो जो कोयला उद्योगों में यानी कोयला फैक्ट्रीज में जो काम करते हैं उनको कौन से डिजीज़ होने के चांसेस होते हैं, तो उनको न्यूमोकोनियोसिस यानी न्यूमोकोनियोसिस रोग होने के चांसेस होते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, किस उद्योग में संलग्न लोगों में बेसिनोसिस रोग से ग्रस्त हो जाने का जोखिम रहता है? तो जो कपड़ा उद्योग है दोस्तों, यहाँ पर जो लोग, जो व्यक्ति जो फैक्ट्री में कपड़े उद्योग में जो कार्य करते हैं उनको कौन सा रोग होने के चांसेस होते हैं? तो बेसिनोसिस रोग होने के उनको चांसेस होते हैं। नेक्स्ट है, जल में कार्बनिक यौगिक का मापन सामान्यतः किस पद्धति से किया जाता है? तो जल में जो कार्बनिक मैटर्स है इसको हम कैसे मेजर करते हैं? तो इसका जो मेजर किया जाता है वो किया जाता है क्रोमेटोग्राफी से। इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। ब्लैक फुट नामक रोग किस कारण होता है? तो जो ब्लैक फुट रोग है ये किसके कारण होता है? तो पेयजल में यानी जो पानी है उसमें अगर आर्सेनिक की अधिकता हो जाती है तो उसके कारण कौन सा रोग होता है? तो ब्लैक फुट नामक रोग उससे होता है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे ये पूछा जा सकता है। किस पादप को जलीय विषाक्त पदार्थों के अवशोषक के रूप में जाना जाता है? तो जो जलकुंभी होता है इसको जलीय विषाक्त पदार्थों को अवशोषित करने के लिए इसका, इसका प्रयोग किया जाता है। यानी कि जो इसका कार्य है वो क्या करता है, जो जल में जो हार्मफुल पॉइजनस सब्सटेंसेस होते हैं उनको ये एब्जॉर्ब कर लेता है। नेक्स्ट है, ग्लोबल वार्मिंग के फलस्वरूप जलवायु में होने वाले परिवर्तन मापन कैसे किया जाता है? ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, जो ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो जलवायु में परिवर्तन किया होता है उसका मापन किया जाता है रेडियो सक्रिय फोर्सिंग के द्वारा। ठीक है, तो रेडियो सक्रिय फोर्सिंग के द्वारा ग्लोबल वार्मिंग का पता लगाया जा सकता है। नेक्स्ट है, जीरोडर्मा पिगमेंटेशन नामक रोग किसके प्रकार के विकिरण से प्रति संवेदनशील व्यक्तियों को होता है? ठीक है, तो जीरोडर्मा पिगमेंटेशन जो है ये होता है पैराबैंगनी विकिरण, यानी जो अल्ट्रावायलेट रेज होते हैं उसकी वजह से ये रोग होता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये तो दोस्तों climate change यानी जलवायु परिवर्तन तथा ओजोन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends.